Honda two wheeler Bharat समेत दुनिया भर में कई छोटी बाइक्स और स्कूटर्स की बिक्री करती है। ऐसी ही एक बाइक honda monkey 125 है। यह बाइक जापान और कई अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भी काफ़ी लोकप्रिय है। कंपनी ने इसका एक नया लाइटिंग एडिशन हाल ही में लॉन्च किया। बाइक पीले कलर में काफ़ी आकर्षक नज़र आ रही है। Monkey लाइटनिंग एडिशन में USD forks, fuel tank, side panel, swing arm और ट्विन रियर शॉक एब्जॉर्बर पर पीला शेड है। क्रोम का भरपूर इस्तेमाल इस बाइक को और भी आकर्षक बनाता है। फ्रंट और rear fender, headlamp, instrument console, brake और क्लच लीवर, टर्न इंडिकेटर्स और रियर टेल लैंप सभी क्रोम में बने हैं। इसमें 125 घन सेंटीमीटर इंजन है जो 9.2 bhp की अधिकतम पावर और 11 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। जहाँ पहले monkey में चार स्पीड गियरबॉक्स था, वहीं मौजूदा वर्जन पाँच स्पीड गियरबॉक्स के साथ आता है। कंपनी का दावा है कि इसका माइलेज 70.5 किलोमीटर प्रति लीटर है। honda monkey में दोनों सिरों पर डिस्क ब्रेक हैं, सामने एबीएस है। शहरी आवागमन के लिए 5.6 लीटर की ईंधन टैंक क्षमता है। इसमें ऑफ़ रोड ट्रैक पर भी चलने की क्षमता है, जिसके लिए उभरे हुए फ्रंट फेंडर और ब्लॉक पैटर्न टायर दिए गए हैं। कंपनी ने इस बाइक को थाईलैंड में लॉन्च किया है। इसकी शुरुआती कीमत टी बी एच एक सौ आठ, नौ सौ यानी लगभग दो दशमलव पाँच नौ लाख रुपये है। इसकी तुलना में स्टैंडर्ड monkey वेरिएंट की कीमत निन्यानवे हज़ार सात सौ थाई बात लगभग दो दशमलव तीन आठ लाख रुपये है। honda monkey Easter egg संस्करण भी पेश करती है, जिसकी कीमत एक लाख नौ हज़ार नौ सौ थाई बात लगभग दो दशमलव छह दो लाख रुपये है। हालाँकि honda monkey में भारतीय बाजार के लिए भी संभावनाएँ दिखती हैं, लेकिन यह संभावना नहीं है कि इसे जल्द ही यहाँ लॉन्च किया जाएगा। कंपनी भारत में होंडा नवी नाम से एक मिनी बाइक को बेचती है, जिसे ग्राहकों का मिलाजुला रेस्पॉन्स मिल सकता है।